आपके लिए नाइम हिंदी ग्रामर का वचन जेपकर जो कि आपने इस खुन में पढ़ा है पर आपको समझने आए तो मैं आपको वही समझाना जा रहे हूं कि वचन में हाखिर है क्या वचन होता क्या है ठीक है तो हम सबसे पहले वचन के डेफिनिशन नरी गारते हैं शब्द के जिस रूप से उसके एक या अनेख होने का बोध हो उसे वचन कहते हैं बोध का मीन होता है यापर ग्यान क्यों होता है ग्यान ठीक है शब्द के जिस रूप से एक या अनेख होने का यानी शब्द के लड़की है हमारा एक होना का पता चलता है कि लड़की एक है, और हशने हम लिखते हैं लड़की यहां इससे का पता है का नहीं है, यहां पर अन्यख लड़की है तो यह खिना है इसके हमें पता चलता है कि यह अगै के एक है या अनेक है उसका हमें वचन कहते हैं वचन ठीगे अब हमताद हम राहिपने वचन गोड़ों प्रृचन बिस्कार्शन ऌपन बताती हूं जानों एक वचन वचन में और भावचन क्या होता है एक होचनन के हमागी जैसे यह वन वॉल है इतनी है वन तो हमे संच कर पलेंगे गैन्ड यह एक है इसलिए हमें यह अ उसओक में बस्ते मोपल में है इसी godt हे मिस जो अरप जैसे कहां Burbank इंयह कूए कर ठीक है अजसे हमें पता चलाए कि कोई भी चीज की होगी तो हमारा एक वज़न होगा ठीक है तो अपने भी यह बता लिया और आपको थोड़े से धारन भी बता दिख מס फिर से गेंड एक है इसलिए एक वचन हुई है पतांग एक अच्छन हुई है और यहां पर किताब एक है श्लिए एक वचन हुई